Hi guys, welcome to Deep electronics lab. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को प्रैक्टिकल वीडियो के साथ दिखाने वाला हूं कि अगर यूनिवर्सल बोर्ड इंस्टॉल करने के बाद आपके टीवी के अंदर इस प्रकार के कलरिंग चेंज का प्रॉब्लम देखने को मिले तो उसको किस तरीके से आप फिक्स करोगे अपने घर पर ही, आज के इस वीडियो में टोटल जानकारी दूंगा। इस प्रॉब्लम को Burning Problem भी बोला जाता है। तो देखिए दोस्तों, अगर आप Burning Problem को सॉल्व करने जाओगे तो तीन स्टेप है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। सबसे पहला स्टेप है कि अगर आप रिमोट के ज़रिए कुछ भी अगर सर्विस मेनू में जाके थोड़ा सा गलती से Burning मोड को ऑन कर दिया तो उस समय आपको जो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का जो तरीका है वो बहुत ही सिंपल सा काम है। आपके टीवी के अंदर जो पावर बटन है उस पावर बटन को आपको लगभग 10 सेकेंड प्रेस करके रखना होगा। 10 सेकेंड प्रेस करने के बाद आपका टीवी ठीक हो जाएगा अगर आपका ये प्रॉब्लम रिमोट दबाने से आता है। लेकिन अगर आप इस प्रकार के यूनिवर्सल बोर्ड आप इंस्टॉल कर रहे हो और उस समय आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है तो इसके पीछे दो कारण हो सकता है। पहला कारण, आपका जो एल वी डी एस केबल जो है वो सही से मैच नहीं होता है, तब भी आपका ये प्रॉब्लम आ सकता है। दूसरी होता है सॉफ्टवेयर। तो हमने इस टीवी के अंदर देखिए, इस पैनल के अंदर ये हमारा यूनिवर्सल मदरबोर्ड V fifty six U eleven point two install करके रखा हूँ, जिसके अंदर ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो जब मैंने इसका जो L V D S cable भी चेंज करके देखा तब भी ठीक नहीं हुआ है। उसके बाद हमारा दूसरा जो रास्ता है इसको ठीक करने के लिए वो है सॉफ्टवेयर फ्लैश करना। तो सॉफ्टवेयर फ्लैश करने के लिए हमारे पास दो तरीका है, एक तो यू एस बी यानी कि पेन ड्राइव के ज़रिए सॉफ्टवेयर फ्लैश करना, दूसरा है हमारा जो प्रोग्रामर होता है R T eight zero nine F, उसके ज़रिए प्रोग्राम करना। तो देखिए, बहुत सारे लोगों के पास R T eight zero nine F जो प्रोग्रामर है वो नहीं होता है, वो सिर्फ जो टेक्नीशियन होता है उनके पास ही होता है। लेकिन जिसके पास वो यूनिवर्सल प्रोग्रामर नहीं है, आप इस तरीके का जो पेन ड्राइव है इस पेन ड्राइव के ज़रिए आप अपने इसके अंदर सॉफ्टवेयर फ्लैश कर सकते हो। इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो आपको इस मदरबोर्ड के अंदर सॉफ्टवेयर डालना होगा अकॉर्डिंग टू पैनल रेजुलेशन। आपको सबसे पहले चेक करना होगा इस पैनल का रेजुलेशन कितना है। तो मैंने इसका डेटा सेट निकालने के बाद मुझे पता चला है कि इस पैनल का जो रेजुलेशन है वो तेरह सौ छियासठ इंटू सात सौ अड़सठ। तो अगर आपके पैनल के अंदर उन्नीस बीस दस अस्सी है उसके हिसाब से आपको सॉफ्टवेयर लगेगा। तो चलिए मैं आपके सिस्टम के अंदर जाता हूँ और इस पैनल के हिसाब से जो रेजुलेशन वाला सॉफ्टवेयर है इसके अंदर डालूंगा और उसके बाद मैं इसके अंदर लगा के उसको फ्लैश कैसे होगा ये भी मैं आपको दिखाता हूँ। उसके बाद अगर आपको सॉफ्टवेयर नहीं मिल रहा है कहीं से भी तो आप हमारे वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो सॉफ्टवेयर। सारे के सारे रेजुलेशन का सॉफ्टवेयर हमारे वेबसाइट पर मिल जाएंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, अगर किसी को भी किसी भी रेजुलेशन का सॉफ्टवेयर चाहिए इस मदरबोर्ड का तो जाके आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो। सबसे पहले जो हमारा काम है वो है कि हमारा इस पेन ड्राइव को हमारे सिस्टम के साथ लगाना है। अगर आपके पास सिस्टम नहीं है तो मोबाइल फ़ोन के ज़रिए भी आप कर सकते हो। सिर्फ आपको हमारे वेबसाइट से सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना होगा। उसके बाद आपने पेन ड्राइव के अंदर डालना होगा। तो चलिए सबसे पहले हम तो इस पेन ड्राइव को फॉर्मेट करेंगे और फॉर्मेट करने के लिए जो आपको प्लेटफॉर्म चूज़ करना होगा ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो जब आप फॉर्मेट करोगे तो आपका जो सिस्टम का कॉन्फ़िगरेशन होना चाहिए वो फैट थर्टी टू पर होना चाहिए सेक्शन पर। तो फैट थर्टी टू के ज़रिए आपको इस पेन ड्राइव को फॉर्मेट करना होगा। चलिए यहाँ पे सोनी हमारा पेन ड्राइव है, इसके लिए सोनी लिख देता हूँ और उसके बाद आपको ये पेन ड्राइव को फॉर्मेट कर लेना होगा। और जैसे ही फॉर्मेट कंप्लीट हो जाएंगे तब आपको अपना जो बिन फाइल है यानी कि जो यूएसबी वाला सॉफ्टवेयर है उसको आपको मूव करके हमारे पेन ड्राइव के अंदर रखना होगा। तो चलिए हम जाते हैं हमारे सिस्टम पे जहाँ पे सॉफ्टवेयर रखा हुआ है U11.2 का। यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारे टीवी का ओरिजिनल सॉफ्टवेयर भी है और यूएसबी वाला भी सॉफ्टवेयर है जो कि आपको हमारे वेबसाइट पर मिल जाएंगे। सारे के सारे सॉफ्टवेयर आपको वेबसाइट पर मिल जाएंगे। तो हम जो लेंगे तेरह सौ छियासठ इंटू सात सौ अड़सठ वाला हम यूनिवर्सल मदरबोर्ड के लिए सॉफ्टवेयर लेंगे। तो यहाँ से हम लेंगे, यहाँ पे रखा हुआ है हमारा तेरह सौ छियासठ इंटू सात सौ अड़सठ वाला। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास दो तेरह सौ छियासठ है, दोनों एक ही है। तो जैसे ही आप काम करोगे, आप जो भी आप फ्लैश करना चाहते हो सिर्फ उसको कॉपी करिए और यहाँ पे आके अपने पेन ड्राइव के अंदर फ्लैश यानी कि पेस्ट कर दीजिए। देख सकते हो आ चुका है। और आपको सेफली तरीके से इसको बाहर निकलना होगा इजेक्ट करके, ताकि ये हमारा सॉफ्टवेयर करेक्ट मतलब ख़राब ना हो जाए, करप्ट ना हो जाए। देखिए हमारा ये बाहर आ चुका है। तो चलिए दोस्तों अब मैं इसको बाहर निकल लेता हूँ और हमारे किस तरीके से इसको फ्लैश करेंगे मदरबोर्ड के अंदर वो आपको दिखाता हूँ।
तो चलिए दोस्तों, अब हमारे इस पेन ड्राइव के अंदर सॉफ्टवेयर तो आ चुका है और अब मैं इसको अंदर डालूंगा। तो किस तरीके से सॉफ्टवेयर को फ्लैश करता है यूएसबी के जरिए, सबसे पहले तो आपको इसको डिस्कनेक्ट कर देना है, यानी कि इसके अंदर जो पावर दिया हुआ है ये 12 वोल्ट का अडेप्टर लगा हुआ था, हमने पावर सप्लाई के साथ जुड़ के रखा हूँ। और ये बंद होने के बाद ही आपको ये पेन ड्राइव को लगाना है। चलिए मैं इसको यहाँ पे लगा देता हूँ और उसके बाद आपको क्या करना है, इसके अंदर पावर सप्लाई देना है। उसके, उससे पहले आपका ये जो हमारा फ्रंट पैनल का कनेक्शन है, इंडिकेटर है, यहाँ से आपको किस तरीके का नेचर आपको देखने को मिलेंगे ये भी आपको दिखा देता हूँ। तो मैं यहाँ पे इंसर्ट कर दिया पावर सप्लाई को। आप देख सकते हो यहाँ पे रेड एलईडी जल रहा है, देखिए रेड एलईडी जल रहा है और ये अभी अभी ब्लिंक करना स्टार्ट हो चुका है। देखिए रेड ब्लिंक करना स्टार्ट हो चुका है। मैं लाइट बंद कर देता हूँ, देखिए ब्लिंक हो रहा है। इसका मतलब इसके अंदर जो सॉफ्टवेयर है फ्लैश हो रहा है। और जब ये फ्लैश कंप्लीट हो जाएंगे तो ये देख सकते हो ब्लिंकिंग ज़्यादा तेज़ी से होने लगा और उसके बाद स्टैंड बाई में चला गया। उस, उसके बाद अपने आप ही स्टैंड बाई से रिलीज भी हो चुका है। तो चलिए अब हम पैनल के अंदर देखते हैं। देखिए दोस्तों हमारा जो प्रॉब्लम था वो बिल्कुल सही हो चुका है, लेकिन यहाँ पे एक दिक्कत आ रहा है कि हमने जो सॉफ्टवेयर यहाँ इसके अंदर डाला हूँ वो सॉफ्टवेयर चाइनीज़ वर्जन में है। यहाँ पे देख सकते हो चाइनीज़ लैंग्वेज में आपको दिख रहा है। तो इसको सॉल्व करने के लिए आपके पास जो रिमोट मिलता है इस बोर्ड के साथ, देख सकते हो अगर हमारे वेबसाइट से आप परचेस करोगे इस तरीके का यूनिवर्सल मदरबोर्ड आपको हमारे वेबसाइट से मिल जाएंगे। अगर किसी को भी यूनिवर्सल चाहिए, यूनिवर्सल मदरबोर्ड चाहिए, आप हमारे वेबसाइट पे जाके इसको परचेस कर सकते हो। तो देखिए दोस्तों इस
जो लैंग्वेज है इसको चेंज कर, चेंज करने के लिए आपको जाना होगा मेनू में। तो यहाँ पे मैं मेनू प्रेस किया, उसके बाद आपको आना होगा सेटिंग्स पर। यहाँ पे देखिए ये सेटिंग्स है, तो मैं इस साइड दो बार प्रेस करूँगा, ये आ गया सेटिंग्स। उसके बाद हम करेंगे यहाँ पे एंटर, और एंटर करने के बाद आपको लैंग्वेज में जाना होगा। फिर आपको इस साइड में ये जो बटन है इसको इसको प्रेस करना होगा, देखिए, और एंटर प्रेस करना होगा। और जैसे ही एंटर प्रेस करोगे तो ये हमारा लैंग्वेज के लिए, ये चाइनीज़ लैंग्वेज है। आपके पास अगर गूगल ट्रांसलेटर होगा तो आप इसको जल्दी से गूगल ट्रांसलेट करके देख सकते हो उसके क्या लिखा हुआ है। तो मैंने इसको पहले से ट्रांसलेट करके देख लिया हूँ कि ये लैंग्वेज, ये जो लिखा हुआ है ये लैंग्वेज है। तो अब मैं यहाँ पे करूँगा एंटर, और एंटर करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो इंग्लिश और भी बहुत सारे लैंग्वेज है, फ्रेंच और भी लैंग्वेज है। तो हमको चूज़ करना है इंग्लिश, तो हमने इंग्लिश चूज़ किया, उसके बाद एंटर कर दिया। और अब मैं इसको मेनू दबा के इसको एग्जिट कर दूंगा। अभी देखिए ये हमारा टीवी नो सिग्नल हो गया है। तो अब मैं इसको एचडीएमआई में कन्वर्ट करता हूँ, और अब देखिए हमारा जो बर्निंग का प्रॉब्लम था बिल्कुल सही हो चुका है। I think आपको पता चल गया होगा कि अगर यूनिवर्सल मदरबोर्ड इंस्टॉल करने के समय आपको Burning Problem दिख रहा है तो उसको सॉल्व करने का तरीका कौन-कौन सा है और किस तरीके से सॉल्व किया जाता है। I think आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया है। अगर पसंद आया है तो लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, और इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उन लोगों को भी पता चले इस Burning Problem को सॉल्व करने का तरीके के बारे में। और मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया हूँ, किसी को भी किसी प्रकार के Software की ज़रूरत होगी तो आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट W W W dot Deep electronics lab dot com पर जाके कोई भी Software download कर सकते हो। अगर आपको कोई भी Software नहीं मिल रहा है तो जाके किसी भी पोस्ट के नीचे एक कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपका Software दो दिन के अंदर अपने वेबसाइट पर अपडेट कर दूंगा। तो दोस्तों आज वीडियो में बस इतना ही, हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the best.